हेलो फ्रेंड्स, हमारी यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। अगेन आपके लिए एक बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो लेके आए हैं, जिसमें जो laser machine रहता है उसके ऊपर किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम जो है वो कैसे सोल्व करते हैं उसका एक लाइव वीडियो आपको दिखाएंगे, जिसमें बहुत सारे मल्टीपल फॉल्ट्स इसके ऊपर रिपेयर होते हैं laser machine के ऊपर। उसमें वन ऑफ द फॉल्ट हम यहाँ पे आपको प्रेजेंट कर रहे हैं, जिसको किस तरह से सोल्व किया और मोस्टली पैनल के अंदर किस प्रकार के फॉल्ट आते हैं और उसको सोल्व कैसे किया जाता है laser machine का यूज़ करते हुए, वो हम आपको एक वीडियो के द्वारा दिखाते हैं। तो ये जो है एक पांडा का पैनल है, जिसमें टिकोन वाला ये पैनल है। तो जिसके अंदर हम चालू करके जब देखा तो इसमें ये सब वी बार्स आ रहे हैं और हॉरिजॉन्टल स्केल लाइंस जैसा आ रहा था। तो सबसे पहले तो ये कंफर्म किया कि कौन सी साइड में प्रॉब्लम है। उसके लिए एक साइड से ये एफपीसी बेल्ट निकाल के जब चालू करते हैं तो ये साइड में ब्लैंक आ रहा था, मतलब ओनली वी बार्स और स्केल लाइंस ही खाली आ रहे थे। तो अभी ये साइड का एफपीसी बेल्ट जो है हमने निकाल दिया था, अभी उसको वापस कनेक्ट करके ऑपोजिट साइड का निकाल के देखेंगे कि दूसरी साइड का जो है वो वीडियो ओके आ रहा है कि नहीं। तो जब ये बेल्ट निकाल दिया तो ये साइड का हाफ स्क्रीन जो है वो ओके दिख रहा है, पिक्चर आ रहा है, हल्की हल्की स्केल लाइंस आ रही है, परंतु वो ये लेफ्ट साइड से आ रही है और आगे जाते जाते ये लाइट हो जा रही है, मतलब कि प्रॉब्लम जो है वो लेफ्ट साइड में है। तो इस तरह से पहले तो डायग्नोस्ट किया कि भाई प्रॉब्लम जो है वो कौन सी साइड में है। अब इसका ऑब्जर्वेशन करने के लिए वापस दोनों एफपीसी बेल्ट को लगा दिया। और फिर वापस स्क्रीन को ऑन करके ऑब्जर्वेशन शुरू किया। तो सबसे पहले ये हमें मिला कि ये यहाँ जो कोना है वहाँ से बहुत सारी स्केल लाइन जनरेट हो रही है और वो कोना हीट भी हो रहा था ज़्यादा। तो सबसे पहले तो उसी जगह पे ये माइक्रोस्कोप का जो लेंस है उसके द्वारा हाई जूमिंग के ऊपर उसको ऑब्जर्वेशन किया। ऑब्जर्वेशन के बाद जब कॉर्नर में देखा तो उसमें इस जगह पे बर्निंग पाया गया। ये जो जियो सर्किट है पूरी, ये जिसको जियो सर्किट बोलते हैं, जिसमें सीकेवी लाइन से ये सर्किट में से पास होके गेट लाइन बनती है, तो वो जियो सर्किट में इस जगह पे बर्निंग मिला, बहुत बड़ा बर्निंग है ये। ये जो आप देख रहे हैं पूरा ये इस जगह पे बर्न हो गया है, ये सर्किट में बर्निंग होके पूरा मिक्स हो गया है, यानी कि ये बर्निंग की वजह से यहाँ पर रेजिस्टेंस क्रिएट होता है, जो आसपास वाली सर्किट है उसको भी डिस्टर्बेंस हो रहा है। तो इतने पार्ट को हमें अलग करना होगा ये सर्किट से।
उसके लिए माइक्रोस्कोप का लेंस जो है वो हाई जूमिंग में कन्वर्ट कर दिया अभी, और उसके जो आसपास की जो भी सर्किट है वहाँ से उस हर एक लाइन को कट कर देंगे। जो जो लाइन ये बर्निंग से कनेक्टेड होगी वो सब लाइंस को हमें अलग करना होगा। आप देख सकते हैं कि जो बर्निंग है काफ़ी फैला हुआ है। ये जो है सी के वी लाइन है, जो ये दिख रही है हॉरिजॉन्टल, वो सी के वी लाइन से कनेक्ट होके इधर आ रही है। मतलब कि सबसे पहले तो उसको ही अलग कर देंगे। जैसे यहाँ से उसको काट दिया, अब ये जो वर्टिकल लाइन है उसको भी अलग कर देंगे क्योंकि ये भी बर्निंग पार्ट के साथ जुड़ी हुई है। तो जितनी भी लाइनें बर्निंग पार्ट से जुड़ी हुई है वो सब काट देंगे। ये पूरा अच्छी तरह से ऑब्जर्व कर लिया कि कोई लाइन बची नहीं है ना काटने के लिए। तो अभी सारी लाइनें जो जुड़ी हुई थी बर्निंग से वो सब अलग कर दी। तो ये सब लाइन कटने के बाद जो प्रॉब्लम था कि वी बार्स जैसा आ रहा था वो सब वी बार्स तो सॉल्व हो गए, लेकिन फिर भी थोड़ा सा हल्का सा स्केल लाइन जैसा अभी भी बचा हुआ था। तो उसके लिए क्या किया कि सी के वी लाइन जो है उसको ऑब्जर्व किया और उसको मेन जहाँ से कॉफ का बॉन्डिंग एरिया है उस जगह पे जाके वहीं से वो सब सी के वी लाइंस को कट कर दिया, जिससे कि उसका अगर कहीं से भी ये लाइन जुड़ी हुई है, क्योंकि इसमें बर्निंग बहुत बड़ा है, तो उसका इफेक्ट कहीं पे भी वो अगर जरा सा भी जुड़ा हुआ है तो उसकी साइड इफेक्ट आएगी, जिसकी वजह से ये स्केल लाइंस वगैरह क्रिएट होगी। तो उसके लिए क्या किया कि यहाँ से सी के वी लाइंस को ही इस जगह से काट दिया जहाँ पे कॉफ का बॉन्डिंग एरिया है। ये सब जो देख रहे हैं वो कॉफ का बॉन्डिंग एरिया है। तो जस्ट बॉन्डिंग एरिया से जरा सा ऊपर इस जगह पे सी के वी लाइंस को काट दिया। ये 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 जो कॉफ का बॉन्डिंग एरिया है वहाँ का हिस्सा है ये।
ये ये चार लाइन जो है आप देख सकते हैं, ये चारों लाइन को यहाँ से कट कर दिया, चारों सीकेवी लाइंस को, जिससे कि अगर ये लाइन कहीं पे भी कनेक्टेड है तो उसका इफेक्ट ना आए, साइड इफेक्ट कोई भी रहे नहीं, इसलिए उसको कट कर दिया। उसके बाद में ये जो सीकेवी लाइन्स है, ये जो वाइट बेल्ट दिख रहे हैं आप, वो सब सीकेवी लाइन्स है। तो उसके बाद में जो भी कटी हुई सीकेवी लाइंस थी उसको आपस में कनेक्ट कर दिया। ये आप देख सकते हैं, अभी इसको 20x में जूम कर दिया है जिससे बहुत बड़ा दिख रहा है। तो ये जो वर्टिकल लाइन देख रहे हैं आप, वो सीकेवी लाइन है, उसमें इसे ये लाइन कनेक्ट होके आगे जा रही है। तो उसको यहाँ पे पंचर करके उसको कनेक्ट कर दिया, शॉर्ट कर दिया, परमानेंट शॉर्ट कर दिया उसको, जिससे कि हर एक सीकेवी लाइन जो हमने काटी है, चार लाइन जो, जो भी काटी है, वो सब कनेक्ट हो गई एक दूसरे से। जैसे हम एक्सटर्नली भी कभी करते हैं कि पीसीबी के ऊपर सीकेवी लाइन काट के फिर उसको ऊपर के जो कटे हुए ट्रैक है उसको आपस में जोड़ देते हैं। सेम ऑपरेशन ये अंदर से किया है, जिससे बहुत एक्यूरेटली काम होगा। अभी ये स्मॉल स्मॉल पंचर्स जो है मल्टीपल जगह पे करके उसको आपस में कनेक्ट कर दिया। तो इस तरह से आप अभी अभी आप देख सकते हैं कि इसमें जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। ये पूरा पिक्चर जो है वो क्लियर हो गया एकदम, कोई भी बार्स नहीं, कोई भी स्केल लाइन नहीं, बहुत अच्छी तरीके से प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो इस तरह से laser machine के ऊपर जो भी इंटरनल शॉर्टिंग रहता है उसको मेन सर्किट से अलग करके उसको बाईपास कर देते हैं, जिससे कि उसका रिएक्शन जो है वो ओके सर्किट के ऊपर ना आए और पैनल जो है वो सही से काम कर सके। इस तरह से किया गया ऑपरेशन जो है वो लंबे समय तक सही रहता है, वो पैनल लंबे समय तक अच्छे से काम कर सकता है, क्योंकि हमने जो अलग अंदर खराब पार्ट जो था पैनल के अंदर, सर्किट के अंदर, वो बाईपास कर दिया, उसको अलग कर दिया, जिससे उसका कोई रिएक्शन अभी सर्किट के ऊपर नहीं आएगा।
सो फ्रेंड्स, laser machine के ऊपर इस तरह से ऑपरेशन होता है, उसके लिए ये आपको एक इंफॉर्मेटिव वीडियो बताया गया है। और भी कई तरह से प्रॉब्लम सोल्व किए जाते हैं जो हम आगे आपको ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो बना के आपको प्रेजेंट करते रहेंगे। उसके लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अगर सही लगा हो तो लाइक कीजिए, आपके सजेशन भी हम स्वीकार करते हैं। और laser machine के ऊपर ज़्यादा जानकारी के लिए या आप उसके लिए कोई परचेज़ करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you friends.